पूप के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हैं ये मद्धिम्वर्ग और उच्च मद्धिम्वर्ग की उधारता ही है उनकी इमानदारी ही है कानुन को मानकर चलने की उनकी प्रतिवद्धता ही है जिसकी वज़र से देश को टैक्स मिलता है देश की योजनाय बनती है गरीब का खल्यान होता है बर्सों से ये मांग रही है कि पांच लाख रुपिय तक की आईकोर इंकम प्रैस से मुक्त गोशे की आजा इतने वर्सों से की जा रही इस मांग को पुरा करने का खांग हमारी सरकार ने किया साथियों किसानों के लिए समय समय पर अलग-अलग योजनाय अलग-अलग सरकारों ने बनाई है लेकिन उपरी सत्व के दो-तीन करोड किसानों से ज़्यादा किसान इन योजनाओं के दायरे में आये ही नहीं अब प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी यानि जिसे पी-एम किसान योजना कहा जा रहा है उसका लाब बारा करोर से ज़्यादा उन किसानों को मिलेगा जिनके पांस पांच एकर से या पांच एकर से कम भूमी है एक प्रकार से आज़ाती के बाद देश के इत्यास में किसानों के लिए बनी ये सबसे बड़ी योजना में हमारी सरकार किसानों के लिए एक के बाद एक थोस कदम उठा रही है पच्छुपालन, गउसमवर्धन, मचली पालन जैसे ग्रामीर जीवन और क्रिसी जीवन से जुड़े अहम छेत्रों का भी इस बजेट में विशेष भान रखा गया है राष्टिये कामधिनु आयोग और मचली पालन का अलग डिपार्टमेंट करोणों किसानों को अपनी आजीविका बढ़ाने में मदद करेगा मच्छपारों की मदद करेगा हमारा ये पूरा प्रयास है कि किसान को ससक्त करके उसे वो साधन दे संसाधन दे जिससे वो अपनी आयद दोगुनी कर सकते आज के दिर्णयों से इस मिशन को और तेजी मिलेगा साथियों आज भारत में अनेक शेत्रों में विकास हो रहा है नए नए प्रकार के खेत्रों में नए नए विस्तारों में नए नए प्रकार की योजनाओं में प्रगती हो रही है और इन खेत्रों में काम करने वाले लोगों की संक्या भी निरन तर बढ़ती जा रही है लेकिन असंगठिज छेत्र के समी को मद्दूरों अन और्गनाइज लेबर जिसमें घर काम करने वाले लोग हो या खेतर मद्दूर हो या ठेले चलाने वाले लोग हो ऐसे समाज का एक बहुत बढ़ा तप्पा है मेरे भाईयों बहनों इन मेरे बंदूरों की चिंता कभी नहीं की उन्हें उनके नसीप पर छोड़ दिया रहे हमारे देश में इनकी संख्या अन और्गनाइज लेवर के संख्या करीब परीब 44-42 करोड है उनके लिए प्रदान मंत्री स्रम योगी मांधन योजना उनके जीवन के उतरार्थ 70 वर्ष की आयू के बाद की जिनकी के लिए बहुत बड़ा संबल होगी उन्हें आयुशमान भारत योजना प्रदान मंत्री जीवन योटी योजना प्रदान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना प्रजान मंत्री आवास योजना जैसी अनेक योजनाओं का लाग्तों मिलेगा ही गुढ़ा पे में रोज मरा की जिन्गी गुजारने के लिए पेंशन भी मिला करेगा आई और बहनों हमारी सरकार देश के हर उस नागरिप को विकास की मुख्य धारा से जोडने का प्रयास कर रही है जो अब भी कुछ कारणों से विकास का पुरा लाप नहीं ले पाए समाज की आखरी पंक्ति में खड़े व्यक्ति तक पहुतने के इस प्रयास में सरकार ने गुमन्तों समुदायों जैसे मदारी हैं, सपेरा हैं, बंजारा हैं, गाडिया लुहार हैं आदि के लिए एक वेलफेर बौर बनाने का भी हैसला किया है मुझे उम्मीद हैं कि सही पहचान होने के बाद सरकार के विकास कारियों का लाप इन समुदायों को और तेजी से मिलेगा आदि के ओंशे, व्यापारी वर्क के लिए, ट्रेडर्स के लिए, कोई मंत्रालाय हो उस विचार से एक नभी व्यवस्ता का विक्सित करने की दिसा में हम आगे बढ़े हैं देश के व्यापारी वर्क, ट्रेडर्स और अनेक कर्मिचारियों के आवश्रक्ताओं को समखते हुए उनकी जरूरतों को फुरा करने के लिए, बियाई पीपी को रिस्ट्रक्चर करके उसे विशेश जिम्मेदारी दी गई है अब ये विभाग Department for Promotion of Industries and Internal Trade के नाम से जाना जाए मुझे पसंदता है के लिए अगले दसक के अंततक की आवश्रक्ताओं को और लक्सों को धान में रखने हुए भी इस बजेट में योजनाओं को समाहित किया गया है ये बजेट गरीब को शक्ती देगा, किसान को मजबूती देगा, स्रमिकों को सनमान देगा, मिडल क्लास के सपनों को साकार करेगा इमानदार टैक्स प्यर का गवरोगान करेगा प्रेडर्स को ससक्त करेगा इन्फास्ट्रक्टर निर्मान को गति देगा अर्थ व्यवस्ता को नया बल देगा देश का विश्वास मजबूत करेगा ये बजट न्यू इंडिया के लक्षों की प्राप्ति में देश के 130 करोड लोगों को नई उर्जा देगा ये बजट सर्व व्यापी, सर्व स्परसी, सर्व समावेशी है सर्वोत कर्ष को समर्पित है मैं एक बार फिर हमारे मित्रा अरून जी को और प्यूस जी को और उनकी टीम को इस उत्तम बजट के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ दन्वाद